हेलो दोस्तों, ntorq के बारे में हम सभी जानते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि ntorq में जो इतने सारे एडिशन आते हैं उसमें से VALUE FOR MONEY EDITION कौन सा है? तो आज मैं आपको बताता हूँ। हमारे सामने ना दो एडिशन है, जो कि है RACE EDITION और xt Edition. अब ये दोनों ना सबसे ज़्यादा बिकने वाले हैं। ntorq में यही दोनों एडिशन सबसे ज़्यादा बिकते हैं। RACE EDITION की तो स्टार्टिंग से सेल इतनी अच्छी रही है ना, और जो xt Edition है वो भी नया लॉन्च हुआ है, तो xt Edition के ऊपर कोई भी एडिशन नहीं आता है। तो ये टॉप एडिशन है, बिल्कुल टॉप मॉडल हम इसको बोल सकते हैं। आज हम इन दोनों की बात करें कि इन दोनों में से कौन सा VALUE FOR MONEY है। एक बारी प्राइस से बात स्टार्ट करते हैं तो RACE EDITION हमें दिल्ली मिलता है एक लाख पाँच हज़ार रुपये का ऑन रोड, और जो xt Edition है वो मिलता है एक लाख बीस हज़ार रुपये का। तो पंद्रह हज़ार रुपये महंगा है xt Edition RACE EDITION से। तो आज इन दोनों की डिटेल में बात करते हैं कि क्या आपको पंद्रह हज़ार रुपये देने चाहिए xt Edition को या फिर RACE EDITION घर लेके जाना चाहिए। डिटेल में बात करते हैं कि कौन सा VALUE FOR MONEY है। तो फ्रंट से एक बार दोनों के लुक्स देखो यार, मतलब RACE EDITION की अपनी अलग पर्सनैलिटी है और xt Edition की अपनी अलग पर्सनैलिटी है। मतलब लुक्स के मामले में तो ntorq गजब यार। अब फीचर्स की बात करते हैं तो हम देख सकते हैं xt Edition में हेलोजन बल्ब के साथ इंडिकेटर प्रोवाइड है ऊपर की तरफ, और RACE EDITION में सेम ही मिलते हैं हेलोजन बल्ब के साथ। और जैसे हम नीचे की तरफ देखते हैं टीवीएस की ब्रांडिंग मिलती है, दोनों में मिल जाती है। अब आते हैं हेडलाइट पे, तो इसमें हम देख सकते हैं डुअल जोन में कन्वर्ट एलईडी डीआरएल्स और एलईडी हेडलाइट इसमें प्रोवाइड है। RACE EDITION में भी बिल्कुल सेम ही मिलती है, तो हेडलाइट में कोई चेंज नहीं है। अगर मैं बिल्ड क्वालिटी की बात करता हूँ तो दोनों में फाइबर का मिलता है, RACE EDITION में भी और xt Edition में भी। मतलब बिल्ड क्वालिटी तो है मतलब ना के बराबर है ntorq में यार। XT में हम फ्रंट में देख सकते हैं डिस्क ब्रेक इसमें प्रोवाइड है। अगर टायर साइज़ की बात करते हैं तो हंड्रेड बाई एट्टी का फ्रंट टायर साइज़ है, जो कि मिलते हैं ट्वेल्व इंच के अलॉय व्हील के साथ। तो ट्वेल्व इंच के व्हील इसमें प्रोवाइड है। और जैसे RACE EDITION की तरफ आते हैं, इसमें भी डिस्क ब्रेक अवेलेबल है और टायर साइज़ में बिल्कुल कोई डिफरेंस नहीं है, जो कि हंड्रेड बाई एटी का मिलता है RACE EDITION में भी, और अलॉय साइज़ भी बिल्कुल सेम है ट्वेल्व इंच में। तो फ्रंट में हमने देख लिया कोई भी चेंज नहीं मिलता, फ्रंट में दोनों ही सेम फीचर मिलते हैं, सब कुछ सेम दिया गया है। ग्राफिक्स तो दोनों के अलग मिलते हैं, RACE EDITION में अपने अलग ग्राफिक्स है और xt Edition में अलग तरह के ग्राफिक्स का यूज़ हुआ है। काफ़ी लोग मानते हैं कि हर एडिशन में लेग रूम अलग मिलता है, लेकिन ऐसी बात नहीं है। लेग रूम आप देख सकते हो, रिजल्ट आपके सामने है, लेग रूम में कोई चेंज नहीं है, लेग रूम बिल्कुल सेम है दोनों का। और 155 एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है दोनों में ही। RACE EDITION में रेड कलर का इंजन फैन दिया गया है, ये देखो। और जैसे हम xt Edition की तरफ चलते हैं उसमें मिलता है बॉडी कलर में, जैसे कि नियॉन कलर है तो उसमें नियॉन कलर में ही इंजन फैन दिया गया है। और दोनों की सीट हाइट भी बिल्कुल सेम मिलती है, जो कि 770 एम एम की, यानी कि 770 एम एम की सीट हाइट दोनों में ही मिलती है। साइड प्रोफाइल पे आते हैं तो xt Edition में XT की ब्रांडिंग हम देख सकते हैं और RACE EDITION में RACE की ब्रांडिंग हम देख सकते हैं। तो आप देख सकते हो कि अभी भी कोई चेंज हमें दोनों में नज़र नहीं आया है। और जैसे ही रियल प्रोफाइल की तरफ आते हैं तो रियर से भी हमें कुछ खास फ़र्क नज़र नहीं आ रहा दोनों में, क्योंकि आप देखोगे दोनों में ही एलईडी बैकटेल लैम्प दी गई है, इंडिकेटर हेलमेट के साथ टीवीएस की ब्रांडिंग, रिफ्लेक्टर, xt Edition में भी एलईडी बैकटेल लैम्प, हेलमेट के साथ इंडिकेटर, ट्वेल्व इंच के अलॉय मिल जाते हैं XT Edition में। और टायर साइज आप देख सकते हो वन एंड टेन बाई एटी का। RACE EDITION में बिल्कुल सेम है, ट्वेल्व इंच के साथ है और one and ten by eighty का रियर टायर साइज़ है। तो पीछे भी हम देख सकते हैं कोई चेंज नहीं है दोनों में। अगर मैं चेंज की बात करूँ तो इंजन में थोड़ा बहुत चेंज है, जैसे कि RACE EDITION के इंजन की बात करता हूँ तो इसमें मिलता है एक सौ चौबीस सीसी का air cooled fuel injection single cylinder B S six engine जो प्रोड्यूस करता है nine point three B H P and ten point five N M torque. तो ये RACE EDITION की पावर है और रियर में हम देख सकते हैं इसमें ड्रम ब्रेक्स अवेलेबल है। अब XT Edition की तरफ चलते हैं तो इसमें मिलता है एक सौ चौबीस सीसी का air cooled fuel injection spark ignition single cylinder B S six engine जो प्रोड्यूस कर nine point three B H P and ten point five N M torque. तो ये स्पार्क इग्निशन के साथ है XT Edition, जो कि RACE EDITION नहीं मिलता। तो इंजन में भी कहीं ना कहीं चेंज हमें मिलता है और इसमें भी ड्रम ब्रेक्स अवेलेबल है पीछे। तो XT Edition के इंजन में हम माइनर डिफरेंस बोल सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा मतलब मेजर डिफरेंस नहीं है। तो ऑलमोस्ट देखा जाए तो पावर वगैरह बिल्कुल सेम मिलता है दोनों ही एडिशन में। और इसमें लेडीज़ फुटरेस्ट अवेलेबल है, फुटरेस्ट XT Edition में भी अवेलेबल है, फुटरेस्ट इसमें भी अवेलेबल है, तो उसमें भी कोई चेंज नहीं मिलता है। एक बार मैं कलर ऑप्शन की बात करना चाहूँगा तो RACE EDITION हम तीन कलर में ले सकते हैं क्योंकि तीन कलर अवेलेबल है RACE EDITION में, लेकिन जो XT Edition है ना उसमें कलर ऑप्शन नहीं मिलते, सिर्फ एक ही कलर में अवेलेबल है XT Edition जो कि आपके सामने है। कर वेट की बात करते हैं तो 118 केजी वेट मिलता है RACE EDITION में और XT Edition का कर वेट है 110 केजी, यानी कि RACE EDITION का वेट कहीं ना कहीं ज़्यादा है। अब एक बार दोनों के फ्यूल टैंक की बात करते हैं। दोनों का फ्यूल टैंक मैं एक बार ओपन कर लेता हूँ और साथ साथ बूट स्पेस भी देख लेते हैं। तो RACE EDITION में हम देख सकते हैं इसमें 5.8 लीटर का फ्यूल टैंक अवेलेबल है। माइलेज की बात करते हैं ntorq में 35-40 की माइलेज मिल पाती है। और अब XT Edition की तरफ चलते हैं एक बारी, तो इसमें भी 5.8 लीटर का फ्यूल टैंक अवेलेबल है। माइलेज इसकी भी सेम ही मिलती है जो कि 35-40 के एम पी एल की माइलेज मिल पाएगी। माइलेज के मामले में ntorq काफ़ी पीछे रही है हमेशा से यार। दोनों का बूट स्पेस हम एक बार देख सकते हैं। अगर मैं डिटेल में बात करता हूँ तो RACE EDITION का बूट स्पेस हम देख सकते हैं, तो काफ़ी अच्छा खासा बूट स्पेस मिलता है RACE EDITION में। तो यहाँ पे लाइट अवेलेबल है, यूएसबी पोर्ट के लिए स्पेस, और यहाँ पे रेड कलर में ओपीडी। XT Edition की बात करते हैं तो इसमें 22 लीटर का बूट स्पेस मिलता है, तो यहाँ पे यूएसबी पोर्ट भी अवेलेबल है, तो कहीं ना कहीं 2 लीटर ज़्यादा बूट स्पेस मिलता है XT Edition में। थोड़ा बहुत चेंज यहाँ पे भी देखने को मिलता है। अब दोनों की एक बार चाबी निकालते हैं और देखते हैं इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में क्या-क्या फीचर मिलते हैं। तो अगर हम दोनों को ऑन करते हैं तो RACE EDITION का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर कुछ इस तरह से दिखता है जो कि डिजिटल है। लेकिन वहीं अगर XT Edition की बात करते हो वो तो पूरा ही डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है, एक नंबर यार, बिल्कुल एक नंबर।
लेकिन डिटेल की पहले मैं RACE EDITION की बात करता हूँ। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं ट्रिप की settings, speed, fuel level, time, average range, street mode हम यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। हाई बीम लो बीम के स्विच, इंडिकेटर, नीचे हॉर्न, इंजन ऑन ऑफ करने के लिए हैजल लाइट का स्विच, स्टार्ट करने का स्विच, और यहाँ पे फाइव के जी हुक। लेकिन अगर मैं वहीं दूसरी तरफ xt Edition की बात करता हूँ तो भाई साहब इसमें पूरा डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है। तो यहाँ पे battery voltage, average range, time, temperature, और मतलब काफ़ी ज़्यादा एडवांस है। मतलब यार 125 में सबसे ज़्यादा एडवांस इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है ntorq में, ये xt Edition में। रेस मोड, मोड वगैरह इसमें मिल जाते हैं, वॉइस कमांड का फीचर भी इसमें मिलता है, तो काफ़ी एडवांस है यार ये। और यहाँ पे भी हैंडल की बात करते हैं, high beam, low beam, indicator के स्विच, नीचे हॉर्न, इंजन ऑफ ऑन करने के लिए, हैजल लाइट का स्विच, और ये वॉइस कमांड के लिए स्टार्ट करने का स्विच। हैंडल बार के फीचर तो अलग मिलते हैं, लेकिन ये देखो जो वॉइस कंट्रोल है ना, ये अलग मिलता है xt Edition में। तो आपने अभी तक देखा कि जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वो सबसे ज़्यादा मेजर डिफरेंस है xt Edition में। मतलब उसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की वजह से इसकी प्राइस कहीं ना कहीं ज़्यादा कर दी गई है। अगर हम पंद्रह हज़ार रुपये दे के xt Edition लेना चाहते हैं तो उसमें हमें क्या चीज़ ज़्यादा मिलेगी? पहली बात तो बूट स्पेस कहीं ना कहीं ज़्यादा मिलता है, ठीक है, और इंजन में भी कहीं ना कहीं हम माइनर डिफरेंस बोल सकते हैं, और जो कर्वेट है वो भी कहीं ना कहीं लाइट है xt Edition का। और उससे भी बड़ी बात है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, जो कि सबसे ज़्यादा मेजर डिफरेंस है। दोनों की एग्जॉस्ट नोट सुनते हैं। ये xt Edition की साउंड थी। अब RACE EDITION की तरफ चलते हैं, उसकी साउंड भी सुनते हैं। तो एग्जॉस्ट साउंड तो दोनों की सेम ही मिलती है, उसमें भी कोई चेंज हमें नहीं मिलता। देखो यार मैं इतना बोलूँगा, अगर आपको सिर्फ पावर चाहिए ना ntorq में तो आप रेस xp Edition ले सकते हो, जो कि ten plus B H P already निकाल रहा है। लेकिन मैं ये बोलूँ अगर इन दोनों में से अगर VALUE FOR MONEY की बात करूँ तो मैं बोलूँ xt Edition, क्योंकि देखो यार एक लाख पाँच हज़ार रुपये तो हम RACE EDITION को दे ही रहे हैं, ठीक है, और पंद्रह हज़ार रुपये देके हम xt Edition ले गए तो उसमें हमें कम से कम चार पांच चीज़ें ज़्यादा देखने को मिलेगी। उसमें से सबसे बड़ी बात है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वो मतलब कितना ज़्यादा एडवांस मिलता है यार। तो इस हिसाब से अगर मैं राउंड फिगर की बात करूँ तो xt Edition ज़्यादा VALUE FOR MONEY बन पाता है। बाकी आपकी चॉइस है दोस्तों। तो यही था दोनों का कंपैरिजन। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्दी। Good luck.